एक बड़ी खबर हमारे बीच आ रही है रीजेंसी के बाहर धीम आर्मी का हंगामा मौके पर भारी पुलिस पर तैनास पीडिता को दिल्ली रेफर करने की मांग स्पी वेस्ट और कारे करताओं के बीच नोग छोक और ये कानपूर से आपको बड़ी खबर बता रहे हैं रीजेंसी एस्पिताल के बाहर भीम आर्मी ने हंगामा किया है मौके पर भारी पुलिस पर को भी तैनास किया गया है साथ ही पीडिता को दिल्ली रेफर किये जाने की मांग हर कोई कर रहा है एस्पी वेस्ट और कार्यकरताओं के बीच नोग जोक भी हुई है और ये आपको सीधी तस्वीरे हम दिखा रहे हैं कानपूर के रिजिल्टी पोफिजल के ये नोग जोकी सीधी तस्वीरे और यहां पर साफ तौर पर आप देख सकते हैं भारी मात्रा में पुलिस्वल यहां पर सैनाथ है अब देख सकते हैं यहां पर भी मार्मी के लोग खंगामा करते हुए और साथ ही साथ अगर आपके मिलने से पुलिस अब सरलोगों को समझाते हुए लेकिन आपस दी लोग छोप रिजिंस्टी अस्पटाल के बाहर चल रही है जहां पर लोगों को कहना है कि पीरिता को जल से जल दिल नी रिफर किया जाए लेकिन पुलिस इस बात पर कोई भी आक्षिन लेने को तयार नजर नहीं आ रही और इसी बात को लेकर दोरों ही पक्षों में पुलिस और जनता की भी स्क्रीम आर्मी के लोगों की भी सिहां पर डोग जोग होती हुए नजर आ रही है यह आप देख सकते हैं सीजी तस्वी कोई आवश्यक्ता यहां पर नहीं है आपको बता दें कि लोग लगातार बांग कर रहे हैं कि पीडिता को जल से जल दिल्ली रिफर किया जाए ताकि उसकी स्थिती को समहला जा सके उसमें सुधार आ सके लेकिन यहां पर पुलिस बलके अधिकारियों का आप देख सकते हैं भीमार्वी के लोगों से साथी साथ जनता से वो साफ साफ कह रहे हैं कि इस तरह की मांगो कि कोई आवश्यक्ता नहीं है यहां पर के निउस के माध्यम से सुबे से ही हम लगातार आपको इस घटना को लेकर पलपल की अपडेट दे रहे हैं जिसमें तीन किशोरियां ठेट में हाथ पैरों से बंध ही पड़ी हुई मिली थी जिसमें दो की मौत पहले ही हो चुकी है डॉक्टर ने नोंने म्रत घोशित कर दिया है और एक की हालत गंभीर बताई जा रही है बीच में ये भी खबरे आई थी कि पीडिता सेबल है लेकिन ताजा हाला देखते हुए ऐसा कहना मुश्किल है और शायद यही वज़े है कि भीम आर्मी के तमाम कारे करता उसके साथ ही साथ आम जनता भी इस बात की गुजारिश कर रही है कि पीडिता को जल से जल दिल्ली एम्स के लिए रिफर किया जाए ताकि उसकी सिटी में सुधार आ सके और उसे बचाया जा सके लेकिन प्रशासन इसके पक्ष में नहीं कानपुर में उन्नाव की लड़की जो जिंदिगी और मौत से जूज रही है उससे देखने की पूर्व सांसर सुभाशनी अरी रिजेंसी हॉस्पिटल वॉची इस दौरान उन्होंने क्या कुछ कहा आई आपको सुनाते हैं सुबा सुबा पता चला कि बहुती विभज घटना उन्नाओ की है जिसमें तीन बच्चियां खेत में पाई गई गई मर चुकी थी एक बहुत सीरियस है अभी अस्पतार से भी पता चला है कि वो वेंटिलेटर पर है और इसलिए किसी को देखने के लिए भी नहीं जाने दे रहे तो मैं भी नियम का पालन करती हूँ लेकिन ये है मतलब चिंता का विशे है आकरोश का विशे है कि हमारे उत्तर प्रदेश में रोज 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 ऐसा क्यों हो रहा है कहीं लड़कियों का बलातकार, कहीं उनकी हत्या, कहीं जादू, टोना, आखिर क्या हो रहा है इस प्रदेश में जो ये चीज़े इतनी बढ़ रही है मुझे लगता है कि जो सरकार को काम करना चाहिए, मतलब लोगों की सुरक्षा, लोगों को मतलब जो न्याय है, न्याय मिले, वो सब काम छोड़ करके वो दूसरे अपने एजेंडे में लगी हुई है, जिसकी वज़े से इन घटनाओं का बस इतना बुरी तरह से बढ़त हो र कहीं ने कहीं, मैं तुझे की सम्दिता भाई आगती है, देखिए, ऐसा है, जो मैंने देखा है, जो मैंने सुना है, उससे लगता है, नहीं है, कि ये एक सीधा-सीधा पोईजनिंग का या स्विसाइट का केस है, क्योंकि अगर कुछ तो उसका फिर पता चलता, अभी वो ल कुछ मामला है, या तो कोई तंतरमंत का मामला है और या फिर उन के ओपर कोई हमले का मामला है, लेकिन जैसा की परिवार के लोग भी बता रहें कि उस तरह के निशान उनके शरीर पर शायद नहीं मिले हैं, कपड़े भी वो पहनए थी, लेकिन ये है हमला बच्चियों के उपर तीनों दलितवर की थी, कम उम्र की थी और आजकल अंद विश्वास का इतना बोल बाला है हमारे समाज में हमारे बगल के इगाउं में आप जानते हैं कि एक बच्ची के जो अंग थे वो खा लिये गए कच्चे तो अंद विश्वास इतना बढ़ रहा है, अंद विश्वास को माफ कीजेगा हमारी सरकार बढ़ा रही है और आईए आपको ग्राफिक्स के जरीए बताते हैं उन्नाओ का ये पूरा बामना खेत में बंधी मिली तीन किशोरिया दो की मौत, एक की हालत, नाजू खेत में जानवरों का चारा लेने गई थी सभी के मूँ से निकल रहा था ज्जाग सभी के हाथ पैर बांधे गए थे दो लड़किया मिली थी खेत में म्रत एक का कानपुर में चल रहा है इलाज आपस में रुष्टेदार थी तीनो किशोरिया पुलिस के आलाधिकारी मौके पर छावनी में तब्दील हुआ बबुरा हगाओ जाज के लिए बनाई गई च्छे टीमें चार सीओ नौ थानेदारों को लगाया गया क्राइम ब्रांच में तैना तीन इंस्पेक्टर तैनाद सत्तर मुख्या रक्षियों को भेजा गया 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 तीस सिपाहियों की अतिरिक्ट तैनाती पुलिस कर्मी टियर गैस गोले के साथ तैनात अन्योप करनों से लेस जवानों की तैनाती तो लगातार हम उन्नाव हत्याकान को लेकर यहाँ पर बात कर रहे हैं और उसी पर आम आदमी पार्टी के सांसर्द और उत्तर प्रदेश प्रभारी संजय सिंग ने गुरुआर को उन्नाव घटना पर एक के बाद एक दो ट्वीट करते हुए प्रदेश की योगी सरकार पर हमला बोलते हुए जन्ता से सवाल भी पूछे संजय सिंग ने लिखा अत्यंत भायावर आदित तिनाथ जीकर आज बेटियों के लिए कब बर गहा बन गया है उन्नाव की घटना दिल दहला देने वाली है आखेर कब रुकेगी ये दरिंदिगी वही दूसरे ट्वीट में चन्ता से सवाल पूछे हुए लिखा है कि कब तक चुप रहोगे आज उन्नाव है कल तुम्हारा जिला होगा आज उनका गाव है कल तुम्हारा होगा आज दलित बेटियां पेडों से बंधी मिली है कल सुम बंधे भिलोगे याद रहे मूग दर्शक बनकर बरबादी का तमाशा देखने वालों को इतिहास कायर कहता है जराओ धमकाओ मुकदमा करो मैं बेटियों के साथ हूँ ये ट्वीट मिला है संजय सिंग आप प्रभारी ने ये ट्वीट किया है और इसके माध्यम से इससे पहले ही हमने आपको उनका बयान भी दिखाया था जिसमें और संजय सिंग का ये ट्वीट बेटियों के लिए कबरगा बनता जा रहा है आए दिन मासुम बच्चियों के साथ बलातकार की घटना है गैंगरेप की घटना है उनकी हत्या की घटना है एक के बाद दूसरी दूसरे के बाद तीसरी खबरे बढ़ गए हाथ रसकांड हम सब अभी भूले नहीं है कितनी दरिंदगी के साथ एक बेटी के साथ बलातकार किया गया और उसकी हत्या कर दी गई उन्नाओं में दिल रहला देने वाली घटना सामने आई है जहां पर तीन किसोरियां जंगल से संदिग्द परिस्तितियों में पाई गई जिसमें से दो की मौत हो गई लेकिन उत्तर प्रदेश पुलिस की कहानी देखिए आदितिनात के राज में कोई भी जुर्म हो कोई भी अपराद हो कोई भी गुंडागर्दी हो उसका एक नया फॉर्मूला पुलिस लेके आजाती है एक नई कहानी करने लगती है इस मामले में भी पुलिस का बयान आ गया बगएर जाज किये बगएर गहराई में गए बगएर तत्यों की पड़ताल किये पुलिस कह रही है जहर खाने की आसंका है मैं आदित नाज जी से और उनकी पुलिस से पूछना चाहता हूँ जिन बेटियों पे आप ये लगा रहे हैं कि उन्होंने जहर खाया है ये आरोप लगा रहे हैं कि उन्होंने जहर खा के अपनी जान दी है वो बांधी कैसे गई थी किसने बांधा उनको क्या उन बेटियों ने अपने आपको पहले बांधा और बांधने के बाद खुद से जहर खाया ये कौन मानेगा आपकी बात और क्यूं ऐसे मामलों में भी हमेशा लीपा पोती और मामले को दबाने की दफन करने की कोशिस होती है तो इसलिए इस मामले की जो दरिंदे जो हैवान इसमें शामिल है उनको पकड़ा जाए और उनके खिलाफ सक्त से सक्त कारवाई है अभी सुचना मिली है कि उन्नाओ में तीन दलिद समुदाई की बहन जो जंगल में चारा लेने गई थी उसमें से दो दलिद बहनों की लाशे पेड के साथ तंगी हुई बांदी गई है दोनों बहने मर गई है दोनों बहने मर चुकी है उनकी हर्त्या हुई है और एक तिसरी बहन अपने जीवन और मनन के खड़ी है अपने जीवन के लिए जूच रही है मैं सारे दलिद बहुजन समुदाई के साथ को अपील करता हूं कि दो पहनों के डेड़ बोड़ी का तब तक वो स्वीकार न करें तब तक उनकी अंतिम ग्रिया नहीं होनी चाहिए वहीं कॉंगरेस सांसाद राहूल गांधी ने भी ट्वीट कर यूपी सरकार पर निशाना साधा है और कहा है कि केवल दलिस समाज को ही नहीं यूपी सरकार महिला समान वा मानव अधिकारों को भी कुछल दी जा रही है लेकिन वे याद रख थे कि मैं और पूरी कॉंगरेस पार्टी पीड़ोतों की आवाज बन कर खड़े हैं और उन्हें नयाय दिला कर ही रही है वहीं भीम आर्मी के संस्थापक चंदर शेखर आजाद ने भी ट्वीट कर कहा है कि उन्नाओ केस की एक मात्र गवाह बच्ची का बहतर इलाज वाउस की सुरक्षा सबसे जरूरी है बच्ची को ततकाल एयर एंबुलेंस से एम्स दिली ले जाए जाए उत्तर प्रदेश सरकार का अपराजियों का संरक्षन वापराजियों के मामले में सरकार की कारश शेली को देश हाथ रसकान में पहले भी देख चुका है तो यह आप देख सकते हैं यहाँ पर ट्वीट जिसके माध्यम से भीमपाथी के नेता ने भी यहाँ पर साफ डिमांड की है कि लड़की को जल से जल एमस ले जाये जाये ताकि उसका इलाज बहतर तरीके से हो सके इससे पहले हमने आपको राहूल गांधी का ट्वीट भी दिखाया और उसके अलावा संजे सिंग का ट्वीट भी आपको दिखाया है तमाम विपक्ष के नेता भी इस मुद्दे पर विपक्ष को घेरने की तैयारी कर रहे हैं और ये जरूरी भी है क्योंकि जिस तरह की घटनाए आए दिन सामने आती रहती है साथ ही साथ पुलिस की जोला परवाही देखने को मिलती है उसकी वज़े से आए दिन इस तरह की घटनाए सामने आती है और इसका सबसे आदा खामियाजा लड़कियों को किशोरियों को महिलाओं को ही भुगतना पड़ता है इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ी है सारिका गुपता कानपुर से और साथ ही साथ घटनास्थल से अवनी शुकला उनसे बात करेंगे सबसे पहले सारिका आप से जाना चाहूंगी जैसी स्थिती आज सुबे से हम केनियूस के माध्यम से लोगों को अपडेट करानी की पूरी तरह से कोशिश कर रहे है दो लड़किया पहले से हिं व्रत गोशिद की जा चुकी है और एक लड़की की हालत अभी भी गंभीर बताई जा रही है क्या है ताजा जानकारी आपके पास सारी का आप से जाना चाहरे हूं इस समय ताजा जानकारी आपके पास क्या है उना उगटना को लेकर कि आपको बता दें कि जब से मामला हुआ था उसके बाद से के नियूज लगातार अपने तर्शकों को इस पूरे मामले की जो दर बलत खुंती जा रहे हैं उनसे रूबरू करवा रहा है और मैं भी लगातार सुबह से रिजंसी ऑस्पिटल के बाहर खड़ी पहले तो फीडि होती है तभी यहां पर जो है भी मार्मी के लोग आते हैं इस वास्पिटल का घेराओ करते हैं और लगातार में यहां से बाई समय मिला और उसने बताया कि हमारी बाहर कि इसकती जज्कितास बनी हुई है उसमें कोई भी सुधार नहीं और वह भी वह बहुत है और वह बहुत रही है तो हम कह सकते हैं इस चीज़ को बड़े अच्छे से कि उसको जान को खत्र तो कि जी तो यहां पर हमने लगातार देखा हमारी समवादाता सारिका गुपता ने वहां पर रिजन्सी हॉस्पिटल के बाहर लोगों से भी बात की है भीम आर्मी के तमाम लोग लगातार ये चाहते हैं ये मांग कर रहे हैं कि पीडिता को जल से जल्द एम्स रेफर किया जा प्रदेश की सरकार होगी योगी आदिनाची होंगे योगी आदिनाची समय कहना चाहूंगा आपके अंदर थोड़ी सी भी इंसानिया तो मानुता है तो इस बहुता है उसे तक्काल दिल्ली एम सरी पर कराई है अपने जिला प्रशाशन को आदेश दीजिए ताकि उस बहुत प्रशाशन की होगी इस प्रदेश की सरकार की होगी और योगी आदिनाची की होगी जो कि मैं उनको एक बात और कहना तहूंगा बड़े अताब के साथ जाएं मठ में बैठें और वहां जाकर घंटा बन्टा क्योंकि उनसे अब उम्मीदत करें इससे पहले आप से ये भी जाना चाहूंगे कि रिजन्सी के बाहर भीम आर्मी के लोगों ने हंगामा भी किया है उनकी लगातार ये मांग है कि पिडिता को जल से जल एंस रेफर किया जाए देखिये यहाँ पर जो है एसपी वेस्ट पहुचे थे और उनके साथ सथ भारी था पुलिस का और उन्होंने सबसे पहले तो जो भीम आर्मी के सदब से प्रेज जो कारिकरता थे उनको बाहर निकाला है और उसके बाद जो हॉस्पिटल के बाहर जो है काफी संख्या में ल कोशिश कर रहे हैं जादा जानकारी लेदी की कोशिश कर रहे हैं तो मीडिया कर्मियों के साथ कैसा वेवार हो रहा है इसके अलावा किछी को भी अंदर जाने नहीं दिया जा रहा है आपके पास वापस स्लोट के आएंगे ताज़ा अपडेट के लिए अब नीश आपके पास आना चाहूंगी अपके पास आपके पास ताज़ा रहा है ताज़ा आपके पास आपके पास रहे हैं कि परिवारी जनों का कहना है कि यह पॉइसनिंग का मामला नहीं है उन्हें हला की किसी पर शक है लेकिन अभी खुल कर वो अपनी बात नहीं रख पा रहे हैं तो वहां पर कितनी वात्रह में पुलिस पर तयाना से साथ ही साथ कहीं यह बयान किसी दबाव में तो नहीं आया है परिवारी जनों का दो जो उनके तरवाजी जनों से बात हुई उससे तो अभी कोई वी ऐसी की रिस्पस्ट होके नहीं आपा रहा है अभी प्लिस अदिश्खग जी भी आया थे उन्होंने भी जो है बेटी की जिब मात बात किया था तो उससे वो संतोष है और उन्होंने गहाए उनको भी कि आपसे यहाँ पर जाना चाहूंगी कि परिवार जन्च पीरिवा के तमाम लोगह कह रहे हैं यह नहीं हैं लेकिन जिस तरह कि पुलिस अपनी कारवाई कर रही है उससे कहीं न कहीं परिवार जन उनसे डरे सहमें जरूर है तभी वो यह चाहते हैं कि उच्छ तरिये जाच इस मामले में होनी चाहिए आपका क्या कहना है देखिए यहां पर जो पीडिता है उसकी जब बात होती है तो फिर जो डॉक्टर ने बयान दिया था उनका कहना था कि उसके शरीर में कोई भी चोट नहीं है और जब उनसे यह पूछा गया कि क्या जहर का कोई सिम्टम्स है तो उन्होंने साफ मना कर दिया था क्योंकि हालत उसकी बहुत नाजुक बनी हुई है तो डॉक्टरों ने कहीं न कहीं इस पूरे मामले से पल्ला ज़ाड लिया था और पुछ भी बताने से पहले ही वो अपनी क्लीनिक के लिए रवाना हो गयते तो आए कहीं न कहीं कहा जा सकता है कि यह जो पूरा मामला है वो जहर का भी ह को सकता है लेकिन कोई पुछ्टी ना होने के कारण इसमें असमंजस बना हुआ है जी बिल्कुल यहां पर असमंजस बना हुआ है डॉक्टर भी अपना पल्ला ज़ाड रहे हैं वहीं पुलिस भी अपने ही तरीके की कारवाई कर रही है लोगों की हलाकी लगातार यह मांग होगी कि आप गटना स्थल पर सुबह से मौजूद हैं मौके पर मौजूद हैं पुलिस के अधिकारियों का जो रवाइया है उसको लेकर आपका क्या कहना है क्या यहां पर परिवार की वह मदद कर रहे हैं या परिवार के खिलाफ ही काम कर रहे हैं अभी जब मैंने बात कर कर लेकर चलती है चाहे हाथरस कान की बात कर ली जाए या फिर किसी और कान की बात कर ली जाए पुलिस की अपनी एक तैयार कहानी होती है उसके आधार पर काम करती है जब बहुत जादा आक्रोश जंता का देखनी को मिला तब ADG law and order आए और प्रशांत कुमार ने ये बोला कि परिवार जनों के सूचना के अनुरूप ही अब ये कारवाई की जाएगी लेकिन मुख्य बात ये है कि यदि इस तरी की घटनाएं आए दिन होती रहेंगी तो महिलाएं कहां तक सुरक्षित और सेफ महसूस कर पाएंगी जी सारी का सारी का मेरा सवाल आपसे ये कि इस तरी की घटनाएं जो आए दिन होती रहती हैं और पुलिस की अपनी कारवाई चलती है ऐसे में महिलाएं कहां पर सुरक्षित महसूस कर सकती है बिल्कुल आपको बता दे कि जो घटना हुई है उससे महिलाएं बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है लगातार साशन प्रसाशन या लाग दावे करती है कि महिलाएं में अवेर्नेस की कमी है जिसके कारण इस तरीके की घटनाएं होती है लेकिन ऐसा कहीं पर भी नहीं है महिलाएं पहले भी आशुरक्षित थी आज भी आशुरक्षित है और यही वज़ा है कि यह तरीके जो वारदाते हैं यह लगातार सामने आ रही है और कहीं न कहीं इन वारदातों से महिलाएं को और यूटियों को डर भी लगने लगा है कि वह अपने घरों से कैसे निकले या पिर यह जो सोसाइटी है उसको किस तरीके से फेस्ट करें बिल्कुल सारीका तो यहां पर आए दिन जब भी बजट की बाते होती हैं सरकार की बात होती है तो एक और सरकार महिलाओं को हर क्षेत्र में आगे बढ़ाने का प्रयास करती नजर आती है बड़े-बड़े वादे होते हैं कहीं डिफेंस में पर्मनेंट कमिशन मिल रहा है तो कहीं हर क्षेत्र में आगे बढ़ाने की बात करी जाती है लेकिन उसके बाद जब धरातल की बात होती है तो महिलाओं की सुरक्षा को लेकर हमेशा ही चूख होती है और यदीसरी की कोई गटना आती है तो उसमें पुलिस की जो कारवाई है वो भी संतोष जनक नजर नहीं आती है सारी का आपका बहुत-बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए अबनीश आपका भी बहुत शुक्रिया लगातार उन्नाव कांड पर हम बात कर रहे हैं सुबह से ही केनियूस के माध्यन से हम आपको पल-पल की जानकारी दे रहे हैं पल-पल की अपडेट आप तक पहुचाने का प्रयास कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे फिलहाल इस मामले में भीम आर्मी ने ये मांग की है कि पीडिता को जल्द से जल्द एमस दिल्ली रिफर किया जाए ताकि उसकी मेडिकल स्थिती में सुधार हो सके क्योंकि इस केस में वो ही एक मात्र गवा है और उसके मात्यम से तमाम पढ़ते इस केस में खुल सकती है फिल्हाल इस बुलिटिन में अभी लेंगे एक छोटा सब्रेक जल्द होते हैं हाज़र। फिल्हाल इस बुलिटिन में अभी लेंगे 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 लेक जल्द हैं हाज़र।